सीरीज की शुरुआत में हम चंगपो हाई स्कूल के प्रिंसिपल को देखते हैं, जो अनाउंस करते हैं कि आज दोपहर एक बजे हमारे स्कूल का एक स्टूडेंट चैनसू वाईजीएन नामी न्यूज चैनल के लाइव ब्रॉडकास्ट में क्विज कंपटीशन का पार्ट बन के दूसरी बार जीतने वाला है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि टीचर क्लास में आते हैं और सभी बच्चों को चैनसू को सपोर्ट करने को कहते टीवी ऑन करते हैं, मगर तभी उनकी नजर क्लास में एक खाली चेयर पे पड़ती है। चैनसू के अलावा कोई और स्टूडेंट भी क्लास से गायब था। शो होस्ट चैनसू से पूछता है कि तुम्हारा कॉम्पिटिटर कैसा होना चाहिए। जवाब में चैनसू कहता है कि उसका कॉम्पिटिटर उसकी टक्कर का होना चाहिए। इसके बाद शो होस्ट सेकंड कॉम्पिटिटर का इंट्रोडक्शन करवाते हैं, जिसे सब देख के हैरान थे कि वो और कोई नहीं बल्कि चैनसू का क्लास फेलो Dal-po है। Dal-po स्टेज पे आके कहता है कि वो स्कूल में सबसे आखिरी नंबर पे आता है, जिसकी वजह से सभी इसे जीरो कह के पुकारते हैं। इसके बाद होस्ट कहता है कि चैनसू को हराने के लिए तुम्हें पाँच सवालों का सही जवाब देना होगा। शो होस्ट पहला सवाल पूछता है, जिसका जवाब देने के लिए Dal-po को लाइफलाइन की जरूरत पड़ जाती है। लाइफलाइन का मतलब है कि आपका कोई फ्रेंड आपकी हेल्प कर सकता है। Dal-po चैनसू से हेल्प के लिए कहता है, लेकिन फिर बाद में खुद ही बोल देता है कि तुम मेरी हेल्प क्यों करोगे। साथ ही उसे चैलेंज करता है कि अगर मैं जीता तो मैं तुम्हें दस थप्पड़ मारूंगा और अगर तुम जीते तो तुम मार लेना। Dal-po को सवाल का जवाब पहले से ही मालूम था। जैसे ही टाइम एंड होने लगता है वो सही जवाब बता देता है। होस्ट अब दूसरा सवाल पूछता है जो ईयर कैलकुलेशन पे बेस्ड होता है। Dal-po ये सवाल सुन के पास्ट में चला जाता है, जहां हम उसे अपने पेरेंट्स और भाई के साथ काफी खुश देखते हैं। Dal-po के डैड फायर ब्रिगेड में चीफ के तौर पर काम करते थे। एक दिन अचानक सायरन बजता है तो चीफ उन्हें कहता है कि हमारी पहली प्रायोरिटी जख्मी लोगों को बचाना है। सब लोग यूनिफॉर्म पहनकर निकलते हैं। बिल्डिंग के बाहर उन्हें उस बिल्डिंग का मैनेजर मिलता है जो कहता है कि बिल्डिंग में अभी भी थर्ड फ्लोर पर दो लोग फंसे हुए हैं। मैनेजर चीफ को उन्हें बचाने को कहता है, साथ ही ये कहता है कि देखना बिल्डिंग में कोई और बॉम्ब तो नहीं पड़ा। सभी फायर फाइटर्स के अंदर जाते ही वो दो लोग बाहर आ जाते हैं और बाहर आकर माफी मांगने लगते हैं। तभी अचानक से बिल्डिंग में एक जोरदार धमाका होता है। अगले दिन पता चलता है कि सभी फायर फाइटर्स मर गए हैं। तभी हम एक न्यूज रिपोर्टर सॉन्ग छा को देखते हैं जो मास्क पहन के कहती है यहाँ हर तरफ जहरीली गैस फैली है, जबकि ऐसा कुछ नहीं होता। वो सारा इल्जाम Dal-po के डैड किम पे डाल देती है, जिससे हमें इस बात का अंदाजा होता है कि वो अपने न्यूज करियर को अपग्रेड करने के लिए कुछ भी कर सकती है। मैनेजर भी झूठ बोल देता है कि उसने चीफ और बाकी सारे फायर ब्रिगेड्स को अंदर जाने से रोका था और सारा इल्जाम Dal-po के डैड पे डाल देता है। Dal-po की फैमिली हॉस्पिटल में होती है, लेकिन तभी उन्हें खबर मिलती है कि Pinocchio Syndrome वाले एक लड़के ने चीफ को जिंदा देखा है। अब Pinocchio Syndrome असल में एक ऐसी बीमारी है जिसमें इंसान चाह के भी झूठ नहीं बोल सकता, वो सिर्फ सच बोलता है, इसीलिए सब उसकी गवाही को सच मान लेते हैं। ये सारे सवाल सुन के Dal-po का बड़ा भाई जेमयोंग भड़क जाता है, क्योंकि न्यूज वाले ने सच्चाई का पता लगाने के बजाय सारा इल्जाम Dal-po के डैड पे डाल दिया। अगले दिन Dal-po की मॉम Dal-po को फायरवर्क्स दिखाने ले जाती हैं, जहाँ वो Dal-po को साथ लिए नदी में छलांग लगा देती हैं, लेकिन छलांग लगाने से पहले वो एक चिट्ठी और जूता वहाँ छोड़ती हैं। कुछ टाइम बाद जे म्योंग और न्यूज रिपोर्टर्स वहाँ आते हैं। जे म्योंग वो चिट्ठी पढ़ के मीडिया वालों पर फिर बहुत गुस्सा करता है कि उनकी वजह से उसकी मॉम और भाई ने खुदकुशी की। इसके बाद हमें छह महीने बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ In-ha अपने डैड के साथ दादाजी को मिलने आती है। वहाँ वो Dal-po से मिलते हैं। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि ये वही किम का बेटा Dal-po है। उस हादसे में उसकी मॉम की डेथ हो गई थी, पर ये बच गया था। असल में In-ha के दादाजी का एक Dal-po नाम का बेटा था जो कुछ साल पहले खो गया था, इसलिए दादाजी ने इस Dal-po को अपना बेटा समझ के अपने पास रख लिया था। वहाँ In-ha को बातों बातों में पहली बार पता चलता है कि उसके डैड उसकी मॉम से कितनी नफरत करते हैं। थोड़े ही टाइम में Dal-po और In-ha की अच्छी दोस्ती हो जाती है। In-ha Dal-po से कहती है कि वो अपनी मॉम को बस टीवी पे देखती है, लेकिन अब टीवी नहीं चलता। अगले दिन Dal-po एंटीना ठीक कर देता है। In-ha Dal-po को ये बात राज रखने को कहती है, क्योंकि अगर उसके डैड को पता चला तो वो टीवी तोड़ देंगे। जैसे ही वो टीवी ऑन करते हैं, Dal-po रिपोर्टर सोंग चा को देखता है। Dal-po समझ जाता है कि In-ha सोंग चा की बेटी है और उसे कहीं ना कहीं बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि सोंग चा ने ही Dal-po के डैड पे फेमस होने के लिए गलत इल्जाम लगाया था। अब सीन दोबारा प्रेजेंट में शिफ्ट होता है, जहां Dal-po दूसरे सवाल का भी सही जवाब दे देता है। Dal-po बताता है कि उसने और उसके भाई ने प्रॉमिस किया था कि वो टीवी वालों से कभी कोई राब्ता नहीं रखेंगे। अब अगर ये प्रॉमिस तोड़ दिया है तो आज ये कंपटीशन मैं ही जीतूंगा। इसके बाद हम दो लोगों को देखते हैं जो उसी ब्लास्ट वाली जगह पे आते हैं। सीन दोबारा क्विज कंपटीशन की जानिब शिफ्ट होता है, जहां चैनसू आखिरी सवाल का सही जवाब देके क्विज कंपटीशन जीत जाता है। चैनसू लाइव शो में ही In-ha को प्रपोज करता है, मगर वो ये देख के खुश नहीं होती क्योंकि वो मुसलसल Dal-po के बारे में सोच रही थी। चैनसू की जीत की सेलिब्रेशन चल रही होती है, लेकिन In-ha उसे खराब कर देती है और साथ ही उसके प्रपोजल को भी रिजेक्ट कर देती है। मन ही मन में Dal-po भी In-ha को पसंद करने लगता है। वो उसे इनडायरेक्टली बताता है, मगर In-ha समझ नहीं पाती। सीन्स In-ha के घर पे शिफ्ट होते हैं, जहां In-ha के डैड उसे रिपोर्टर की जॉब करने से मना कर देते हैं, मगर वो कहती है कि कुछ दिनों बाद मेरा इंटरव्यू है और मुझे पूरा यकीन है कि ये जॉब मुझे ही मिलेगी, क्योंकि इसमें टेन कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाएगा, इसलिए फेल होने के चांसेस कम है। इसके बाद सीन शिफ्ट होके ली और वुंग पे आता है, जो In-ha की मॉम के साथ काम करते थे। वुंग ली को बता रहा था कि इस बार जो इंटरव्यू देने आ रहे हैं उनमें से एक कैंडिडेट Pinocchio Syndrome का शिकार है। वो लड़की और कोई नहीं बल्कि सोंग छा की बेटी है। तभी सोंग छा उन्हें आके बताती है कि आज इंटरव्यू लेने वाले पैनल में वो भी शामिल होगी। इंटरव्यू वाले दिन Dal-po In-ha के सामने उसकी मॉम की बुराई शुरू कर देता है, क्योंकि पिछले दस सालों से ना वो In-ha से मिली ना उसका हाल पूछा। लेकिन In-ha कहती है कि आज सुबह ही उसने अपनी मॉम के नंबर पे मैसेज किया और उसे यकीन है आज वो इंटरव्यू में उसकी हेल्प जरूर करेंगी। इंटरव्यू के बाद In-ha की मॉम उसे रिजेक्ट कर देती है और बहुत डांटती है कि तुम एक Pinocchio हो, फिर तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम एक रिपोर्टर बन सकती हो। In-ha परेशानी में बाहर फुटपाथ पे बैठी रो रही होती है। Dal-po उसे दूर से रोते देखता है, पर In-ha के मना करने पर वहीं दूर से ही उसे काम डाउन होने के लिए कुछ टाइम देता चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि In-ha के डैड Dal-po के रूम में थे, जहां उन्हें Dal-po का वॉलेट मिलता है जिसमें In-ha की तस्वीर होती है। वो ये देख के चौंक जाते हैं और बातों बातों में Dal-po को In-ha से दूर रहने को कहते हैं। Dal-po अपनी टैक्सी पे एक पैसेंजर को छोड़ता है, तभी उसे वहाँ एक बूढ़ा आदमी नजर आता है जिसकी गलती से ट्रक के साथ टक्कर हो जाती है और अब वो परेशान हो रहा था कि ट्रक का मालिक उसे डांटेगा। Dal-po उसे जाने को कहता है और चूँकि ट्रक का मालिक वहाँ नहीं होता इसीलिए वो उस पे एक चिट्ठी चिपका देता है कि ये एक्सीडेंट मैंने किया है, आप मुझसे इस नंबर पे राब्ता करें। वो ट्रक किसी और का नहीं बल्कि जे म्योंग यानी Dal-po के बड़े भाई का है, जो इस बात से अनजान है कि Dal-po जिंदा है। In-ha अब Dal-po को कहती है कि तुम ठीक कहते थे, मेरी मॉम बहुत बुरी है। तभी Dal-po उसे कहता है कि अब तुम जरूर रिपोर्टर बनोगी, बल्कि तुम नहीं हम दोनों अच्छे न्यूज रिपोर्टर बनेंगे ताकि तुम्हारी मॉम को सबक सिखा सकें। In-ha ये सुन के बहुत खुश हो जाती है। एक दिन दादाजी Dal-po की पर्सनालिटी को ग्रूम करने के लिए उसे सैलून ले जाते हैं। वापस घर आने पर In-ha और उसके डैड Dal-po की ये बदली हुई पर्सनालिटी देख बहुत हैरान होते हैं क्योंकि वो बहुत हैंडसम लग रहा था। सीन जे म्योंग की तरफ शिफ्ट होता है, जहां वो रात में अपने दोस्त के साथ एक होटल में बैठा होता है। वहां वो उन्हीं तीन लोगों को बातें करता सुनता है जो उस रात हादसे के जिम्मेदार थे और वो उसी हादसे के बारे में ही डिस्कस कर रहे होते हैं। जे म्योंग सारी सच्चाई सुन लेता है, मगर जब तक वो उनके पास जाता है वो वहाँ से चले जाते हैं। In-ha Dal-po को बताती है कि वाईजीएन कंपनी को न्यूज रिपोर्टर्स की जरूरत है, हम दोनों वहाँ टेस्ट के लिए जाएंगे, मगर वो लोग डिसाइड करते हैं कि उन्हें ये बात पहले नहीं बताएंगे कि In-ha एक Pinocchio है। In-ha की मॉम ने उसे मिलने पर बताया था कि वो जिस नंबर पे मैसेज करती है वो नंबर उनसे कहीं खो गया था, तो शायद वो नंबर किसी और के पास होगा। तो हम देखते हैं कि In-ha की मॉम का नंबर किसी ब्योम नामी लड़के के पास है और In-ha अपनी मॉम का नंबर समझ के उसे ही मैसेज करती रही। इसीलिए उसे पता होता है कि अब In-ha दोबारा कहीं इंटरव्यू के लिए जा रही है, जहां वो भी इंटरव्यू देने का फैसला करता है ताकि उससे दोस्ती करके प्रपोज कर सके। नेक्स्ट हम देखते हैं कि Dal-po और In-ha टेस्ट क्लियर कर लेते हैं, मगर Dal-po कहता है कि वो तभी इस कंपनी में काम करेगा अगर वो In-ha को सिलेक्ट करेंगे। सभी कैंडिडेट्स कंपनी की मीटिंग में होते हैं, जहां उन्हें वही Dal-po के डैड के एक्सीडेंट वाली स्टोरी ही दिखाई जाती है कि कैसे बिल्डिंग वाला हादसा हुआ। वो बताते हैं कि इस जगह से शायद किसी किम की लाश भी मिली है। In-ha बोलती है कि शायद ये जो कुछ भी हुआ हो या जो कुछ भी लोग कहते हैं वो सच हो, क्योंकि उस एक्सीडेंट की गवाही एक Pinocchio ने दी थी।
ये सुन के Dal-po को बहुत गुस्सा आता है, जिस पर वो सभी को वहाँ In-ha के Pinocchio होने के बारे में बता देता है और वहाँ से चला जाता है। बाद में Dal-po बहुत शर्मिंदा होता है। In-ha भी वहाँ से चली जाती है और ब्योम उसके पीछे जाता है और बात करने की कोशिश करता है, लेकिन वो कुछ बड़बड़ाती हुई वहाँ से चली जाती है, मगर उसके एक्सप्रेशन से लगता है कि वो Dal-po से बिल्कुल भी नाराज नहीं है। नेक्स्ट सीन पुलिस स्टेशन में शिफ्ट होता है, जहाँ Dal-po अपने डैड की डेड बॉडी लेने जाता है, लेकिन ऑफिसर बोलता है कि उसे ऑलरेडी कोई ले जा चुका है। किम की बॉडी को जेम यंग लेके जाता है और दफन करता है। पुलिस स्टेशन में ही खड़े Dal-po को वाईजीएन कंपनी से मैसेज आता है कि उसे as a news reporter select कर लिया गया है और अब कल से उसकी ट्रेनिंग स्टार्ट होगी। अगले दिन Dal-po ऑफिस के लिए रेडी होता है और In-ha रिजेक्शन के बाद एक स्टोर पे काम करने लगती है। Dal-po और बाकी मेंबर्स जिनकी सिलेक्शन होती है, बॉस की तरफ से उन्हें बहुत ही टफ टाइम मिलता है ताकि वो इस वर्क को प्रोफेशनली सीख सकें। एक दिन ग्रोसरी स्टोर में In-ha की मॉम आती हैं और उसे एमएससी कंपनी में जॉब की ऑफर करती हैं, क्योंकि उनके चैनल की रेटिंग्स गिर रही थी, इसीलिए वो अपनी कंपनी में एक Pinocchio को अपॉइंट करना चाहते हैं। लेकिन अब In-ha मना कर देती है। उसकी मॉम उसे जाते हुए कार्ड देती है कि अगर तुम्हारा माइंड बदले तो आ जाना। Dal-po और उसके कलीग्स एक हॉस्पिटल में दो डेड बॉडीज के केस पे रिसर्च करने जाते हैं, लेकिन उस वक्त उन्हें वहाँ कुछ नहीं मिलता। दूसरी तरफ जेमियोंग उन तीन लोगों में से दो को मार देता है, जिसे वो अपने डैड का कातिल समझता है। व्यूअर्स, Dal-po ने हॉस्पिटल में जो दोनों डेड बॉडीज देखी थी वो इन्हीं दो लोगों की थी। तीसरे आदमी को जेमियोंग एक मेन होल में गिरा देता है ताकि उसकी डेड बॉडी किसी को ना मिले और अपने साथियों को कत्ल करने का इल्जाम उस पे आए, और अगर कुछ सालों बाद उसकी डेड बॉडी मिल भी गई तो कोई पहचान ही नहीं पाएगा। In-ha सोचती है कि उसे हर सूरत रिपोर्टर बनना है और इसीलिए वो एमएससी कंपनी जाने का फैसला करती है। ब्योम अपने रेफरेंसेस यूज करके पहले ही वहाँ मौजूद होता है। तब तक Dal-po की ट्रेनिंग भी खत्म हो जाती है और अब उन्हें पेयर्स में डिवाइड करके उनकी लोकेशन साइन कर दी जाती है। यूरे Dal-po की को रिपोर्टर होती है और दूसरी तरफ In-ha का को रिपोर्टर ब्योम है। लकीली ऐसा होता है कि Dal-po और In-ha को सेम लोकेशन साइन होती है। इतने टाइम ड्यूरेशन में Dal-po In-ha से ठीक से बात नहीं करता, क्योंकि अब उसे In-ha के चेहरे में उसकी मॉम का चेहरा दिखता है। टास्क लोकेशन वाले एरिया में एक दिन एक हेल्थ क्लब में 90 इयर्स की मोटी औरत की मौत हो जाती है और उसकी मौत सबके लिए एक सवालिया निशान बन जाती है। पहली रिसर्च में ये बात सामने आती है कि उस औरत के हस्बैंड ने 90 साल की किसी स्मार्ट औरत से शादी कर ली थी। अब चूंकि वो डिप्रेशन में थी इसीलिए उसकी मौत हो गई। ब्योम और Dal-po सीसीटीवी फुटेज देखने की जिद करते हैं। फुटेज देखते हुए चुपके से Dal-po मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर लेता है और हेड को भेज देता है ताकि उसके चैनल की रेटिंग बढ़ सके। साथ ही Dal-po In-ha को भी बता देता है कि उसके हाथ फुटेज लगी है। यूरे गुस्सा करती है कि तुमने उसे क्यों बताया। वाईजीएन कंपनी वाले बहुत खुश होते हैं और वो न्यूज को ऑन एयर कर देते हैं। उधर एमएससी वाले मना कर देते हैं कि वो इस न्यूज को बाद में ब्रॉडकास्ट करेंगे क्योंकि उनके हाथ बहुत बड़ी न्यूज लगी थी। ये खबर Dal-po तक पहुंचती है। वो फौरन हॉस्पिटल पहुंचता है। हॉस्पिटल में वो उस औरत की बेटी से मिलता है जो पैरालाइज्ड है। वो Dal-po को बताती है कि उसे लिवर का मसला है, उसका और उसकी मॉम का ब्लड ग्रुप सेम था, इसीलिए वो उसे अपना लिवर डोनेट कर सकती थी, लेकिन वेट ज्यादा होने की वजह से प्रॉब्लम आ रही थी। डॉक्टर ने उन्हें 30 केजी लूज करने को कहा था, तभी वो बहुत ज्यादा जिम करती थी। Dal-po को जब ये पता चलता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। उसे लगता है आज उसकी वजह से एक गलत खबर चलेगी। तब तक वाईजीएन वाले न्यूज चला देते हैं। Dal-po बहुत उदास हो जाता है। अब जैसे ही एमएससी न्यूज पर ठीक न्यूज दिखाई जाती है तो सब लोग उसे देखते हैं, जिससे उनके चैनल की रेटिंग्स बढ़ जाती हैं। वाईजीएन ऑफिस में भी सभी Dal-po को बहुत बुरा भला कहते हैं। Dal-po अपना सेलफोन ऑफ करके घर चला जाता है। अगले दिन ऑफिस में मीटिंग रखी जाती है, मगर Dal-po वो भी अटेंड नहीं करता। वो जॉब छोड़ने का फैसला करता है। दादाजी उसे बहुत समझाते हैं मगर वो नहीं मानता। साथ ही दादाजी उसे बताते हैं कि उस लड़की का लिवर ट्रांसप्लांट हो गया है और अब वो बिल्कुल ठीक है। रात को Dal-po अपने रूम में जाता है और फोन ऑन करते ही देखता है कि ऑफिस से कितनी ज्यादा मिस्ड कॉल्स आई हैं। इतनी कॉल्स देख के उसका माइंड बदल जाता है और वो नेक्स्ट डे ऑफिस चला जाता है और वुंग से कहता है उसकी पनिशमेंट क्या है। इसके बाद Dal-po ट्रक ड्राइवर जे म्योंग से मिलता है। Dal-po पहचान जाता है कि जे म्योंग उसका भाई है। जे म्योंग उसे बताता है कि वो ट्रक से पानी सप्लाई करने का काम करता है और Dal-po बताता है कि वो पहले टैक्सी ड्राइवर था और आजकल वो फ्री है। इसके बाद हम देखते हैं कि वाईजीएन और एमएससी कंपनी अपने रिपोर्टर्स को नया टास्क असाइन करती हैं। उन्हें डुक्सो नामी एक गुमशुदा आदमी के बारे में रिपोर्ट तैयार करनी है। वो पुलिस स्टेशन जाते हैं जहां उनकी मुलाकात चैनसू से होती है, जो अब ऑफिसर बन गया है। चैनसू Dal-po को बताता है कि ये वही रिपोर्टर है जिसने चीफ को बिल्डिंग में जाने से रोका था। जेमियांग को पता चलता है कि Dal-po एक रिपोर्टर है। वो उस पे बहुत गुस्सा करता है और जाने को बोलता है। दूसरी तरफ Dal-po भी ये जान जाता है कि उन दोनों आदमियों का मर्डर जेमियांग ने किया है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं एमएससी के रिपोर्टर्स न्यूज की तलाश में एक सड़क पर खड़े हैं, जहां से वो एक डिसेबल बच्चा और साथ ही सामने से ट्रक को आता देखते हैं। तभी वहां जेमियांग आ जाता है और उस बच्चे को बचाने के लिए अपना ट्रक उस ट्रक में दे मारता है। एमएससी रिपोर्टर्स उसे एम्बुलेंस से हॉस्पिटल शिफ्ट करते हैं। एमएससी कैमरामैन जो को कहता है कि मैंने इसे पहले कहीं देखा है। जेमियांग का एक्सीडेंट की खबर Dal-po तक पहुंचती है। वो बहुत परेशान होता है और हॉस्पिटल्स में उसे ढूंढने लगता है। Dal-po हॉस्पिटल पहुंचता है और देखता है कि In-ha उसके भाई का इंटरव्यू ले रही है। तभी वो In-ha को बाहर ले जाता है और उसे जेमियांग से दूर रहने को कहता है। वो उसे कहता है कि इसे न्यूज रिपोर्टर से सख्त नफरत है, इसीलिए तुम इससे दूर रहो।
इसके बाद हम देखते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता In-ha और उसकी मॉम में सब ठीक होने लगता है। ब्योम एक दिन सोंगछा को एक फोन देता है और उसे बताता है कि आप कुछ साल पहले ये फोन हमारे घर छोड़ गई थी। इस नंबर पे रोजाना In-ha आपको मैसेज करती थी। मुझे यकीन है ये मैसेज पढ़ के आपको भी इससे मजीद मोहब्बत हो जाएगी और आप दोनों में दूरियां मजीद कम हो जाएंगी। सोंगछा फैसला करती है कि वो जे म्योंग का इंटरव्यू करेगी और इसके लिए उसे मनाना होगा। अगले दिन In-ha का कैमरामैन जो, जो कि पहले सोंगछा का कैमरामैन था, वो In-ha को बताता है कि तेरह साल पहले तुम्हारी मॉम ने किम की न्यूज की कवरेज की थी। उसके बाद उसने जे म्योंग का इंटरव्यू किया था जिसमें उसने जे म्योंग से वादा किया था कि वो उसके डैड को इंसाफ दिलाने में मदद करेंगी। लेकिन जैसे ही इंटरव्यू खत्म हुआ वो अपनी बात से बदल गई और टीम से बोली सिर्फ वही इंटरव्यू क्लिप्स चलाना जिसमें जे म्योंग ये कह रहा है कि एक दिन उसके डैड जरूर वापस आएंगे। जे म्योंग ये बात सुन लेता है। अब In-ha अपनी मॉम से नफरत करने लगती है कि उसकी वजह से एक फैमिली तबाह हो गई। व्यूअर्स, यहाँ मैं आपको बताती चलूं, जो In-ha को Dal-po की मॉम की सुसाइड वाली जगह की क्लिप भी दिखाता है जिसमें एक शूज को देख के वो समझ जाती है कि इसके साथ का एक शू उसके घर में है। इसका मतलब है कि Dal-po भी म्योंग है। यही वजह है कि Dal-po रिपोर्टर से इतनी नफरत करता है। दूसरी तरफ जे म्योंग अपने दोस्त को कहता है कि वो कुछ दिनों के लिए किसी जरूरी काम से जा रहा है। देखने से ऐसा लगता है कि शायद वो सोंगछा का मर्डर करने के मूड में है। In-ha Dal-po को बताती है कि वो जान गई है कि तुम एक म्योंग हो और उसकी मॉम ने तुम्हारी फैमिली के साथ बहुत गलत किया है। बातों बातों में Dal-po In-ha को प्रपोज करता है। Dal-po उसे डैड से बात करने को कहता है। व्यूअर्स, तभी ब्योम अपनी मॉम से कहता है कि In-ha किसी और को पसंद करती है और वो चूंकि एक बहुत ही रिच फैमिली से है तो उसकी मॉम ब्योम का रिश्ता लेकर In-ha के डैड के पास पहुंच जाती है। मगर In-ha के डैड ने अभी कुछ भी डिसीजन नहीं लिया क्योंकि वो जानते हैं कि In-ha और Dal-po एक दूसरे को पसंद करते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि Dal-po जे म्योंग को सब सच बता देता है कि वो भी म्योंग है। जे ये सुन के बहुत इमोशनल हो जाता है। फिर वो दोनों एक होटल चले जाते हैं जहां वो साथ में खाना खाते हैं और बातें करते हैं। बातों बातों में Dal-po पूछता है कि क्या उन दोनों आदमियों को तुमने मारा है? जे म्योंग उसे सब सच बता देता है। वो कहता है कि अगली बार वो सोंगछा को भी खत्म कर देगा, लेकिन Dal-po उसे मना करता है कि तुम ऑलरेडी तीन मर्डर्स कर चुके हो, हम सोंगछा को ऐसी सजा देंगे जिससे वो दुनिया के सामने रुसवा हो जाएगी और वो इतना डिप्रेशन में आ जाएगी कि खुद ही सुसाइड कर ले। इसके बाद हम देखते हैं कि जे म्योंग एमएससी कंपनी में सोंगछा को इंटरव्यू देने के लिए मान जाता है। Dal-po ये सुन के बहुत शौक होता है क्योंकि उसने उसे मना किया था। अब वो दोबारा जे म्योंग के पास आके उसे कहता है कि इंटरव्यू के दरमियान तुमने जो मर्डर किए हैं अपना जुर्म कन्फेस कर लेना और साथ ही बातों बातों में सोंगछा की खूब बेइज्जती करना।
जिससे वो सब के सामने जलील हो जाए। जेम्योंग ऐसा ही करता है और अब सोंगछा सबकी नजरों में गिर जाती है। लोग धरना देने बैठ जाते हैं कि सोंगछा को रिपोर्टर की जॉब से निकालो, वो हमेशा झूठी खबरें देती है। जेम्योंग को इंटरव्यू के बाद पुलिस अरेस्ट करके ले जा रही होती है तो Dal-po भी अपने बारे में सबको बता देता है कि वो भी म्योंग है। चोई फैमिली को भी Dal-po के बारे में पता चल जाता है, लेकिन वो बहुत गमगीन होते हैं कि सोंगछा की वजह से उसकी फैमिली तबाह हो गई। Dal-po घर आता है और चोई फैमिली यानी दादाजी को बता देता है कि वो अब अपने घर जा रहा है क्योंकि वो अब म्योंग बन के अपनी जिंदगी गुजारना चाहता है। आगे हम देखते हैं कि म्योंग और In-ha का ब्रेकअप हो जाता है क्योंकि म्योंग उससे कहता है कि मुझे तुम्हारी मॉम से बदला लेना है, लेकिन मैं तुम्हारी वजह से नहीं कर पा रहा। ये सुन के In-ha कहती है कि हम ब्रेकअप कर लेते हैं और अब तुम उसकी मॉम से बदला ले सकते हो। इसके बाद हम देखते हैं कि सोंगछा की बहुत बेइज्जती हो गई है जिसकी वजह से वो बहुत परेशान है। ब्योम In-ha को बताता है कि उसकी मॉम का फोन उसके पास था और इतने सालों से वो उसके सारे मैसेजेस पढ़ रहा था। In-ha पूछती है कि मेरी मॉम तुम्हारे घर क्यों आई थी, लेकिन वो कहता है कि मैं उस वक्त बहुत छोटा था इसलिए ज्यादा कुछ नहीं जानता। आगे हम देखते हैं कि क्रिसमस पार्टी में ब्योम की मॉम जो सांता बनती है वो उनकी शॉप से एक बैग लेके भाग जाता है, लेकिन पुलिस उसे पकड़ने में कामयाब हो जाती है। ब्योम, In-ha, यूरे और म्योंग को अब फिर सेम केस मिल जाता है सॉल्व करने के लिए। वो ब्योम की मॉम की शॉप की न्यूज चलाने के बारे में सोचते हैं, लेकिन वो मना कर देता है। फिर कुछ टाइम बाद मान जाता है। म्योंग उसे कहता है कि तुम्हारी मॉम बहुत ईगोइस्टिक है, लेकिन वो ऐसा नहीं सोचता क्योंकि उसे लगता है कि उसकी मॉम से अच्छा इस दुनिया में कोई नहीं। इसके बाद उन्हें पता चलता है अब फिर सोंगछा और ब्योम की मॉम के दरमियान कोई खिचड़ी पक रही है। ब्योम को भी आइडिया हो जाता है कि उसकी मॉम गलत है। एक रात चैनसू किसी बिल्डिंग के पास जाता है और अगले ही दिन न्यूज आती है कि उस बिल्डिंग में रात आग लग गई है और इस बात की न्यूज सोंगछा की मॉम देती है। वाईजीएन में एक रिपोर्टर कहता है कि ये सेम वैसा केस है जैसा कुछ साल पहले मिस्टर किम वाला केस था। म्योंग ये सुन के चुप हो जाता है क्योंकि अभी वो कुछ भी समझ नहीं पाता और इस बिल्डिंग में लगी आग का सारा इल्जाम चैनसू पे आता है, लेकिन वो सब जानते हैं कि चैनसू बेकसूर है। म्योंग सोंगछा के पास आता है और उसे पूछता है कि आप ऐसी न्यूज क्यों दे रही हैं, जिसे सुन के वो उस पे गुस्से से चिल्लाने लगती है। मगर म्योंग कहता है कि वो चैनसू की तरफ से सबको बताएगी, वो बेकसूर है। फिर म्योंग उस एरिया के सीसीटीवी फुटेज लेने जाता है, जिसे देखने के बाद उन्हें पता चलता है कि इसमें से एक पार्ट गायब है जिसमें ये सब हादसा होने की वजह मौजूद है। सोंगछा परेशान होती है कि अगर उन्हें फुटेज मिल गई तो सही बात सबके सामने आ जाएगी, लेकिन ब्योम की मॉम उसे बताती है कि फिक्र नहीं करो, वो उस एरिया की सारी फुटेज पहले ही डिलीट करवा चुकी है। म्योंग सोंगछा से कहता है कि वो कुछ भी करके वो फुटेज हासिल करेगा। फिर एक दिन म्योंग पुरानी फुटेज दोबारा देख रहा होता है जिसमें उसे एक कार नजर आती है। कार में कैमरा मौजूद होता है, जिससे उन्हें आइडिया हो जाता है कि इस वाकये की सारी रिकॉर्डिंग इस कैमरा में भी हुई होगी। म्योंग यूरे से कार का डेटा निकालने को कहता है। म्योंग फुटेज हासिल करने में कामयाब हो जाता है। इसके बाद एक सीन में हमें पता चलता है कि ब्योंग की मॉम सोंगचा को इस मामले में फंसाना चाह रही है। ब्योंग भी अब अपनी मॉम से नफरत करता है। वो In-ha के पास आता है कि उसे कुछ दिनों के लिए सोंगचा का सेलफोन चाहिए। In-ha और ब्योंग उस सेलफोन का डेटा निकलवाते हैं। दूसरी तरफ बिल्डिंग में एक और वर्कर की मौत हो जाती है और उसका भी सारा इल्जाम चैनसू पे आता है। अब चूँकि ओलंपिक गेम स्टार्ट होने वाली है तो एमएससी चैनल इस केस को बंद कर देते हैं। वाईजीएन भी यही डिसाइड करता है, लेकिन म्योंग उन्हें किसी तरह इस न्यूज की सच्चाई सबके सामने लाने की जिद करता है, क्योंकि वो कहता है कि किम और इस केस का आपस में कोई ताल्लुक तो है और वो इस सच्चाई को जानने के बहुत करीब हैं। फिर हम ब्योम की मॉम और सोंगचा को बातें करता सुनते हैं, जिससे पता चलता है कि कुछ साल पहले इन्होंने किम की फैमिली से बदला लेने के लिए उसके साथ ये सब किया था। म्योंग और In-ha का रिलेशनशिप भी अब आहिस्ता आहिस्ता ठीक होने लगता है, मगर वो दोनों अभी भी कुछ टाइम दूर रहने का फैसला करते हैं, क्योंकि अब वो भी अपनी मॉम की सच्चाई पूरी दुनिया के सामने लाना चाहती है। नेक्स्ट सीन में पता चलता है कि In-ha और ब्योम अपनी अपनी मॉम के पास सच्चाई पूछने जाते हैं। ब्योम की मॉम बताती है कि हमें बिजनेस में बहुत लॉस हो रहा था और इलेक्शन भी होने वाले थे। हमें मीडिया की नजर अपनी न्यूज से हटाकर किसी और तरफ डालनी थी, तो हमने उस बिल्डिंग में आग लगवा दी, लेकिन वो सारा इल्जाम किम पे आ गया। दूसरी तरफ In-ha की मॉम भी उसे सब बता देती है। वो कहती है कि वो ये सब ठीक करना चाहती थी, लेकिन क्योंकि बाद में इन सब से उसकी ही बदनामी होनी थी तो डायरेक्टर ने मना कर दिया, क्योंकि चैनल की रेटिंग भी गिर जाती, इसीलिए वो ना चाहते हुए भी खामोश रही। In-ha मोबाइल का सारा डेटा और बाकी सब इंफॉर्मेशन म्योंग को दे देती है और खुद एमएससी से रिजाइन करके घर आ जाती है। पहले तो वो बहुत परेशान होती है, लेकिन बाद में वो सोचती है कि उसने बिल्कुल ठीक किया। ब्योम की मॉम को पता चल जाता है कि ब्योम ने उसके खिलाफ सबूत इकट्ठे किए हैं। इसके बाद सोंगचा अपना जुर्म कबूल कर लेती है और इसकी खबर न्यूज चैनल पे चल रही होती है। वो कहती है कि उसने भी न्यूज गलत दी थी, क्योंकि ऐसा करने के लिए उस पे ब्योम की मॉम और चेयरमैन ने प्रेशर डाला था। साथ ही वो ये भी कन्फेस कर लेती है कि चौदह साल पहले फायर फाइटर किम के केस में भी उसने ही रिपोर्टिंग की थी जो कि गलत थी। सोंगचा अब In-ha को बताती है कि ब्योम की मॉम अब जेल जाने से बचने की कोशिश करेंगी। ठीक उसी वक्त ब्योम की मॉम मुल्क से बाहर जाने का प्लान बना रही होती है, लेकिन जा नहीं पाती, क्योंकि वो जैसे ही बाहर निकलती है रिपोर्टर्स उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं। ब्योम अपनी मॉम से कहता है कि वो कन्फेस करे, मगर वो नहीं मानती। तो ये सब देख ब्योम सारा इल्जाम खुद पे ले लेता है। उसकी मॉम चूँकि उससे बहुत प्यार करती है तो उसे इस हाल में नहीं देख पाती। वो उससे मिलने पुलिस स्टेशन आती हैं। म्योंग और इंशा उससे सवाल करते हैं। पहले तो वो कुछ नहीं बोलती, मगर फिर गुस्से में आके वो सब कन्फेस कर लेती है। ब्योम जेल से रिहा हो जाता है। सोंगचा अपने किए पे बहुत शर्मिंदा होती है। Dal-po जे म्योंग से मिलने जेल जाता है और उसे सब बताता है।
जेमियोंग ये सुन के बहुत खुश होता है कि तुम लोगों ने बहुत अच्छा काम किया। बियोम जेल से रिहा होने के बाद आगे पढ़ाई करने चला जाता है। एट दी एंड In-ha के डैड और दादाजी इन दोनों की शादी की रजामंदी दे देते हैं और इन दोनों की शादी के साथ इस सीरीज की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। Thank you for watching.